सब्सक्राइब कीजिए बंगला गुरू यूटूब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेडिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो फ्रेंट आप देखरें आटूब चैनल और आज जो हम बात करेंगे के माई की सेट के बार में इसका मॉटल नमबर है वाई टू यह रेडमी का वाई टू है ठीक है अंदर जो प्रॉब्लम है कि इसका जो पावर किये वह वर्क नहीं कर रहा है जब हम सेट को चार्ज में तो चलिए थोड़ा वेट कर लेते हैं लेकिन जब भी मैं पावर कि को प्रेस कर रहा हूं तो यह जो है यहां पर कोई काम नहीं कर रहा है तो अगर आपके पास इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है तो आप उसको कैसे सॉल्ब करेंगे वहीं मैं आपको यहां पर फिर से मैं अफ्लोड कर रहा हूँ और वीडियो भी मैंने नहीं बनाया था क्योंकि मैंने बहुत दिनों से वीडियो आपलोड नहीं किया, लेकिन अपने इतना प्यार दिया है, फिर भी हमारा चैनेल जो है 25,000 के आसवार जो है हमारा subscriber हो गया है सबसे पहले मैं इसको जो है रिमोप कर लेता हूँ बोड को ठीक है सबसे पहले मैं आपको यह दिखा देता हूं कि इसका जो power of one की का जो लाइन है वह कहां से कहां तक आया हुआ है और कौनसा कौनसा IC का आपको जो है यहां पर काम करना है ठीक है उसके बाद मैं आपको Schematic से बताओंगा तो देखिए यह हमारा Power यहां पर देखिए यह हमारा Power की Connector है इसमें Volume Plus Minus और Power की यहां ही पर होता है और उसके बाद यह यहां पर आपको इदर आता है आपको पहले मैं आपको समझा देता हूं उसके बाद मैं आपको डाइग्राम से समझा होंगा ठीक है पहले मैं आपको दिखा देता हूं उसके बाद देखिए उसके बाद क्या होता है इसमें जो आता है हमारा कनेक्शन यहां से यहां पर एक छोटा सा रेजिस्टेंस है यहां से होता है इस डाइट में जाता है और इस डाइट का जो उपर वाला कनेक्शन है यह हमारा पीमाई से आता है और जो नीचे है वो हमारा पीम से आता है तो चल तो देखे यह हमारा वाई टू एस टू एक ही बोड होता है ठीक हमारा बोड है और इसमें ऑफ-उन और स्थाइट की का जो यहां पर हाड़ वर्क सोलेक्शन दिया हुआ है अगर आपके पास बॉर्नियों है तो बहुत ही अची बात है अगर नहीं है तो फिर भी आपको जो मैं आपको जैसे कहा था यहां पर हमारा पर कने हमारे बनिक के पावर ऑफ-उन है भॉलिए फूल यह हम्रा बाला देखा है ओक आरं इस की पॉड़ के किवरें के तो देक्तिएंगे उतनीर क्या है उन् इसमें आथा है इसका कनेक्शन आते है यहां से हमरे टेस्ट पॉंइ क्ैले के दिखें लेकिन पर श Ultra सकता है फिर अपका बूड में दैटu हो सकता है दून इनबर जो दाइड होग से होते हुए देखिए यहां पर मुन किलो ओम का उपर साइड में इसका क्नेक्ष न यह से हमारा यहां पर की का यह दूसरा नंबर फिर वर श कंसे आते पर सब्सक्राइब में यह सीधा सिधा से इंदर कोई कनेक्शन नहीं है यह पिर माइप देखे यह दो नमबर के वा है एहां पर direct आया हुआ है हमारा diet के उसी सीरा में और नीचे देंखिये एक connection आए हुआ है जो कि कै्शिय पर किन्यच टरफ नीची की तरफ connection आ रहे है मतलब लाइन जो है पीम से भी आया हुआ है और पिरूइो इस से आया हुआ है न त्डो bucket है हमारा connection जो यहांसे यहां तक आया है यह lived missing है यह फिर power का problemzahl है या फिर हमारा पिए participar प्रोब्लम के प्रोम का अंदर्डkung यहां पता कर सिर्णैकर या पर यहां श्रुट से चलेंगा तो वही बात आता है तो आपको को ग्राउंड कीजिए ठीक है प्लास को ग्राउंड कीजिए और उसके बाद और जो भलाक प्रोब है उसको आपको छ रेच्कव कर रहा है कि नहीं कर रहा है आगर अगार कुछ फ्रल में कर रहा है इस पांड में तो आपको आजाना है सिदर सिदा यह जो horizont का सा रिजिस्टेंस लगा हुआ है यहां पर टेस्ट फॉइंड इसके मतलब यह हो गया कि हमारा इधर से है जो इधर का लाईन हैं वह हमारा मिसिंग है तो हमको क्या करना है simply यहां से लेकर यहां पर एक jumper करके देखना है या फिर आप टूजर से भी यहां पर ground से short करके आप चेक कर सकते हो सेट अपका power की कम कर रहा है कि नहीं कर रहा है और अगर यहां पर value आ रहा है और इसका फेलू फुड़ा प्रॉब्लम दिखा रहाया इसको भी आपको check करना है लेकिन इसको इस resistance को check करने से पहले हमको और दो connection को check करना है यह जो हमारा चीकी resistance की नीचे दिखें यहां पर क्या हुआ है यह PMI से आया हुआ है तो हमको यहां पर तरीके से हमको reading को चेक करना है की PMI जो PMI का connection है जो कि इस डायेट से होते हैं हमारा resistance में गया हुआ है इसमें कुछ reading है या नहीं है मतलब आपको वक एक वाण बाई वाण लाइन आपको check करना है अगर यहां पर reading आ रहा है इसका मतलब क्या हुआ है हमारा PMI से जो connection लिकला हुआ है वो हमारा यहां तक सही है मतलब हमारा connection जो है वो okay है इसमें कोई problem नहीं है उसके बाद हमको क्या करना है जो हमारा power से जो connection लिकला हुआ है उसको फिर हमको यहां पर reading चेक करना है कि reading जो है वो हमारा से ही है या नहीं है तो हमको one by one सबसे पहले reading को check कर रहा है अगर सारी reading से ही हो तो आपको यहाँ पर one kilo ohms का ready आपको जो यहाँ पर जो resistance लगा हुआ है इसको आपको check करना है कि आपको इसमें जो है कोई problem है अगर यहाँ से कोई reading missing है मालने जिए कि यह जो PMI है यहाँ पर कुछ नहीं reading शो कर रहा है इसका जो value है वो zero दिखा रहा है कुछ नहीं है तो फिर आपको problem क्या हो सकता है आपका जो PMI यहाँ से जो connection आया हुआ है वो हमारा missing हो सकता है यहाँ पर से आया हुआ है यहाँ आया हुआ है तो हमालने जिए कि power में हमको कुछ reading यहाँ दिखा रहा है और PMI से से connection उपर की तरह हो आए यहाँ पर कुछ reading नहीं दिखा रहा है तो इसका मतलब यह हो गया है कि हमको पर PMI से काम करना है पावर का हमारा problem नहीं है अगर सेम तरीके से अगर PMI का जो connection आया हुआ है यहाँ पे अगर कुछ reading शो कर रहा है और नीचे की तरब जो power से आया हुए यहाँ पे कुछ reading नहीं आ रहा है इसका मतलब यह हो गया कि हमारा जो power बाला connection है जो की हमारा कि यहां से 123 और अगर इधर से हम काउंट करें तो यह होता है 15 नमर पीन अगर काउंट करें तो 12345678910 11 12 13 14 15 तो यह जो पीन है और अगर इस टाइप से देखे तो आमको जो तीन नमर बला पीन आ रहा है तो आप यह पर देख लिए जो आपको आपको आच्छा लागे आप वी है वह यहां पर आ रहा है कि नहीं आ रहा है जहां पर हमारा रीडिंग मीसिंग होगा हमको उसी आइसी पर अटक करना है ठीक है तो चलिया मैंने आपको यह पर जो है बता दिया है connection कहां से कहां तक आया हुआ है वन देखिए यह हमारा बोट है चलिए मैं इस थोड़ा इसक आपको और भी clarity आएगा थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है इसलिए मैंने आपको जो आपको आप डाइग्रम पर समझा दिया है जो हमारा बोर्णियों का टूल होता है मैंने आपको समझा समझा दिया है तो देखिए अभी आप माल्टी मिटर को अन कर लेते हैं ठीक है और यह ह अनक्रव करेंगे दो नमर फ्लक्रापासिटर में हम रिदिंग करेंगे कि रिदिंग रिडिंग कितना राएं यहाप ए यहापि कmeg रीडिडिंग राए हा चैके 4497 मतला हमारा क्नेक्षें यहाँ प्र यहाँ तको क्य वरन sini वाना है है करना है, यह इसрем मरा चेख करना है, कि यहाँ पर रिडिंग आ रही कि नहीं रही है, तो देखें, मनी चेक करता हूँ, तो देखें, होई रिडिंग यहाँ पर सैम दिखा रहा है, 149697, हो एक यह दो फॉइंट का कॉयी यहां पर प्रब्लेम नहीं होता है मतलब यहां से यहां तक हमरा religious最近 जो आप क्रेक्षन आई और काीम है और श्थित नहीं है अर्ष यह पुछी को सकता हanson Impf जाएगा वह बिधिकल खूंज अर्ट को हैं नहीं है है तो देकी प्र मरा यहीं पर जो पा यह जो connection यह पर है तो नहीं है तो देखें मैंने rate को Ground किया हुआ है और black prob को मैंने यह लगाया तो इसमें कुछ Raiding नहीं है तो चलिए फिर से मैं यह पर ultra कर लेता हूँ Ground कर देता हूँ प्लाक को और rate को मैं यहाँ आपर Raiding देखता है तो देखिए इसमें भी कोई नहीं है, OL दिखा रहा है, मतलब हमारा जो connection है, यह power से यहाँ पर missing हुआ है, तो आपको इसी तरीके से चेक करना है, कि आपको connection कौन सा missing है, अगर नहीं तो फिर अगर आप सही से connection find out नहीं करेंगे, तो फिर आपको power को भी आप remove करेंगे, वह से क आपका PMI का connection खराब हो, तो फिर आपको PMI को भी open करना होता है, तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम करेंगे इसका power को अभी हम remove करेंगे, तो इसके लिए हम इसको cover करेंगे, जैसे मैं करता हूँ, मैं इस blade की मदद से जो है, मैं जो हमारा CPU और MMC है, हम इसको cover कर देता हूँ और IC को खोलने से पहले, अगर आपको पता है, तो बहुत ही अच्छी बात है, और अगर आपको नहीं पता, तो आप एक बार देख लिजिए, मैं जो करता हूँ, हमारे एक nose type होता है, मैं इसको nose बोलता हूँ, एक बिंदू होता है, एक dot होता है IC का अंदर, जिस type आपको dot दिख जाए, बिंदू, nose, जो भी आपको समझ में आए, जो आपको आपको आच्छा लगा, आप वही याद करके रखिएगा, जिस type में, जिस side में होगा, आपको उसमें एक छोटा सा, यहां पर क्या करना है, आपको सिम्बल करना है, इस क्रेस कर देना है, यहलिए हम पाव आप लाइन में जो डाइट लगा हुआ है, उसके साथ, हम उसका continuity चेक करेंगा, अगर continuity सही रहेगा, तो भी हमको पावर को चेक, चेंज करना होगा, है ना, तो देखिए हमने पावर को रिमूब कर दिया, अभी देखिए, फिर से हम आजाते है, हमारा यहां पर डाइग्र चेलिए, मैं इसको थोड़ा साफ कर लेता हूँ, और मुझे पता है कि आपको यहां पर कुछ clarity नहीं आएगा इसमें, क्योंकि माइक्रोस्कोप का कैमरा मेरा है नहीं, तो ले लेंगे उसको भी जल्दी, माइक्रोस्कोप का कैमरा, थोड़ा दिर अभी मेंने, क्योंकि काम स्टार्ट किया हुआ है, तो थोड़ा बहुत टाइम लगे गई, बास आपको support चाहिएगा, आप support करते रहिएगा, और मैं भी कोशिश करूँगा, मैं भी आपको support करने के लिए, तो चलिए हम count करते है, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, यानि कि यह बला जो हमारा connection है, यहां से यहां त हम चेक करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, तो यहां से यहां तक continuity होना चाहिए, जो कि कुछ नहीं आ रहा है, है मैं, तो हमको क्या करना है, अभी एक jumper लगाना है, जो connection हमारा है, यहां पर schematic में देखिए, जो connection हमारा है, यहां से output हुआ है, इसको हमको क्या करना है, यहां से होते ह हुए, यहां तक जो हमको जो है, यहां पर jumper कर देना है, तो चलिए, अभी में थोड़ा इसको clean कर लेता हूँ, तो clean करने के लिए हम क्या करेंगे, यहां पर थोड़ा सा paste लगाएंगे, और जो मेरा disorder wire होता है, हम उससे यहां पर clean करेंगे, तेगे, क्लीन हो गया है, कर सकते हो, अभी हमको क्या करना है, इसे jumper wire लेने के बात हमको jumper करना है, लेकिन हमको यहां पर एक चीज़ को ध्यान देना है, सबसे पहले, जो आप jumper wire ले रहे हो, वो कितना mm का है, वो भी आपको देखना है, अगर आपका jumper wire बहुत जदा बड़ा हो जाता ह है, इसका thickness अगर मोटा हो रहा है, तो आपको इससे पतला बाला लेना पड़ेगा, नहीं तो फिर आप जब IC लगा होगे, फिर आपका उसके साथ यह touch करे जाएगा, फिर आपको काम नहीं हो पाएगा, तो आप जो normal बाला jumper wire होता है, अगर इसको यूज करोगे, फिर आपक पतला होता है, तो आप जो है, इसका भी यूज कर सकते हो, या फिर आपके पास पतला बाला jumper wire है, तो आपका उससे आप काम कर सकते हो, लेकिन जो silver बाला jumper wire होता है, जिसका हम foil बगरा बनाते है, उस jumper wire का आप यहाँ पर यूज मत किजिए, क्योंकि उसका अंदर कोई cover नही होता है, आप उसको यूज करेंगे यहाँ पर फिर आपका problem हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, यहां से यहां तक jumper करेंगे, तो हम इसका थोड़ा में बड़ा cut लेता हो, ठीके, मैंने इतना cut लिया है, तो हमको क्या करना भी jumper करना है, तो देखे, जो आप jumper कर रहे हो, जब अपने यहां पर wire लिया हुआ है, जो अपने soldering किया, वो ज्यादा नहीं करना है, आपका यहां पर जितना ball है, छोटा सा, अपको उतना ही छोटा सा ही, आपको यहां पर soldering कर लेना है, ठीके, तो चीज को ध्यान देना है, जगने मैंने यहां पर देखे, soldering कर दिया है, अभी इसको अच्छी से अपको लगाना है, माइक्रोस्कोप को अपको अच्छी से दिखना है, कि जो हमारा ball के अंदर जो gap है, उस gap से अंदर से अपको थोड़ा side कर लेना, ठीके, ऐसे कि मैं आपको इसको अभी मैं इसको side कर कर देता हूं, और side करते हैं पर क्या करेंगे, हम UV glue का यहां पर use करेंगे, जो हमारा marks होता है, जो हमारा marks होता है, UV marks, तो हम उसको use करेंगे, और उससे पहले मैं यहां पर stop कर लेता हूँ, सबसे पहले हम UV माउस को यहां पर लगाएंगे, और UV माउस को लगाने के बाद अब हम UV light को यहां पर लगाएंगे ना, इसमें जब हम जो हमारा glue को dry करने के लिए होता है, हाट करने के लिए जो UV light होता है, तो UV light को यहां पर अपलाई करने से पहले आपको एक चीज़ को देखना है, कि आप एक बार आच्छी से देख लिजे, जो आपका jumper wire है, वो सही से लगा हुआ है तो न, उसमें कोई problem तो नहीं है, या फिर किसी के साथ आपको यहां पर लग तो नहीं गया, तो वो आपको आ लगा देता हूँ, तो इसको हम कम से कम पास से 10 मिनिट रखेंगे, तो मैं इसको side कर देता हूँ, ठीक है, अभी, और हम, हो गया, अभी हम क्या करते है, IC को उतना time के रिवोल कर लेते हैं, ठीक है, अभी हम इसको थोड़ा clean कर लेते हैं, हो गया, आपको शाहिद आसी से नहीं दिख रहा है, देख लिजिए हो गया, अभी हम इसको पेस्ट करेंगे और देखते हैं, यहां पे आपने यूवी पेन लगा कर रखा था इसको, कि यह इसका क्या result है, अभी यह बोट देखेंग हम, अभी हम इसको कुछ नहीं करना है, इस वायर को हम ऐसे रखेंगे, ठीक है, इसको कुछ नहीं करना है, बस आइसी को हम को जो हम पे बिठा देना है, और आइसी को बिठाने के बाद जो है है, यहां पे हम इसको काम करेंगे, इसके बाद जो हम इसको jumper करेंगे, ठीक है, प्रेस्ट करेंगे के तो देखिए अगर ज़्याज हिलेगा तो अपकर हो सकता है तो हमको क्या करना है प्षेट जो है बहुत थोड़ा साम को ढालगा है यह पे ज्यादा पे यह आपर यूज़ करना ही नहीं है तिक एक चीज़ को ध्यां देगा पेस्ट अगर आप तो आपने जो यहां पर की को पड़ाना है जो जद खरहना है फिर आपने आपक काम जो है बीघर सकता है मैं आपको बार बार बर बोल रहा हूं फिर आपने आपका मैनथ बेकार हो जाएगा हीट देने से पहले हम जो है सिर्फटी के लिए इस आईसी को कबर कर दें दो ऐसे ही एसी बहुत दूर है ऐसा कोई बात नहीं है लेकिन फिर भी हम इसको ठाक देते हैं ठीक है अब हम इसको जो है अभी अच्छे से इसको बेठाएंगे हैं पर अब हमको क्या करना है यहां पर क्या करना है थोड़ा सा पेस्ट हमको डाल देना है ठीक है हम क्या करेंगे साइड से थोड़ा सा ज्यादा नहीं देना है एक दम हलका देना है हम साइड से थोड़ा सा पेस्ट हमको डाल देते है हो गया है अब चाहो तो एकध Comms ao Content आइसी को फिला सकते हो अब आप डाउन ने करना है लिप रायट करना है आप डाउन करेंगे तो आइसी आपको टच हो सकता है क्योंकि आपने जो वैर लगा हुआ है एक के साथ संट सकता है एक तो आपको जो है यहां पर up-down नहीं करना है आपको right hand left आप जो है इसको hila सकते हो थो हुआ आपको पीलन से रहेगा तब अगर का सही नहीं है तो आप उसको आपको निगाल जाता है तो फिर आपको यह ए सूच लाना है कि आपका आईसी हो आपका बैठ गया है ठीक है अब इस वायर को क्या किया करना है कि हम यहां पर सिधा शिदा और जो हम्हारा डाइट है नीचे के साइड में go यहां पकर लेना है ठीक है है म', ठुझलिए हम इसको जंपर कर देते फिर सब्छब से पर कर दिया अभी सटन ऊंट्ख कर दिया अब इस früh वार को को फिक्स करना तो चलिये अभी हम reading को चेक कर लेते है टाइड मोर्प या हमने इसको चलिये वह इतकर करोप कर दयता हूं आथे अभर समय करेंगे रेट को कर देते है ग्राउंफ यह हम पर इसको ग्राउंफ ना कर देता हूं कि चलिये इस साईट में आपको अच्छे से देखेगा मैं rate को ground कर देता हूं ठीक है और यहां पर हम reading चेक करेंगे कितना है अभी आ गया देखिए 502 और उपर के side में हम चेक करेंगे कितना आ रहा है 485 तो अभी थोड़ा सा गरम है इसलिए ऐसा हो रहा है तो अभी आम बोट को थोड़ा ठंडा करेंगे और उसके बाद लगा के चेक करेंगे इसको और उससे पहले हम क्या करेंगे यह वायर अगर हमारा तूट जाता है फिर सारे मैना जो है वह हमारा बेकार हो जाएगा है हम इसको fix करेंगे कैसे है तो हम थोड़ा यहां पर यह भी ग्लू लगा देते हैं यहां पर ऐसी के उपपर है ठीक है हो गया है अब इस साइट को fix करेंगे अब हमको इस साइट को fix करना है तो हम इसको जो है सेपली करना काम करना है कि इस टाइप से जो है इसको यहां पर कर देते हैं करना है कि कोई भी component में टाच ना हो क्यूंकि अगर leakage हो जाएगा फिर voltage का इशू आजाएगा तब फिर हमको problem यहां पड़ सकता है पिर यहां पर यहां पर काम हमरा बिगड़ेगा यहां पर हमको वह चीज को भी यहां पर ध्यान देना है ठीक है कि चलिए हम फिर से इसको थोड़ा कर देते है कि हमने यहां पर मक्स लगा दिया है और हमको अभी यहां पर यहां पर थोड़ा हलका सा दे देना है तो हमने पूरा माक्स लगा दिया है यहां पर ठीक है अभी हम क्या करेंगे इसको इवी लाइट की मदद से जो है थोड़ा इसको ड्राइब करेंगे ना तो चली अभी मैं यहां पर लगा देता हूं थोड़ा दू एक मिनिट लग चली हो गया अभी मैं लाइट को अपकर देता हूं और आभी हम इसको चेक करेंगे तो आप देख लिजिए करके साइट करें ही अब है तो मैंने जो समझने की कोसिच किया हुआ है वह आपको समझ में आई ठीक है क्योंकि मैंने आपको details में समझा हुआ है कि समझाने की कोशिच की है कि आगर आपको power की काम ना करे तापको कहा से कहा तक काम करना है कैसे करना है कि अधिया हो रहा है result और उसके बाद one by one इस्टेप आपको कम करना है अगर आप tracing आप अच्छे से कर लेते हो अगर आपको problem पता है कोई भी problem हो कोई भी अगर mobile का नहीं है आप कोई भी problem है अगर आपको problem पता चल जाता है तो आप उसका solution निकाल सकते हो अगर आपका problem ही नहीं पता कि problem कहां से आ रहा है तो आप कोई भी चीज़ का चाहिए mobile हो चाहिए दुसरा हो आपका personal life में भी अगर कोई problem है और आप problem को सोच सकते हो कि problem क्या है problem कहां से आ रहा है तो फिर उसका solution निकल सकते हो किसी भी तरह से और आपको problem ही नहीं पता अगर उसका problem कहां से हो रहा है वहाँ नहीं ही पता फिर अपकेस का solution जो है आपका इसमें problem हो जाता है कि तो बास उस्तों इस वीडियो में इतना है तो अगले वीडियो अपको कोई रेस्पोंस नहीं दे पाई फिर भी आपने 30 के सब्सक्राइबर हो गया है वोई वीडियो आपने देखा हुआ है सस्क्राइब के हुआ है और जो भाई आप लोग अभी इस वीडियो को देख रहे हो अपने चैनल को सस्क्राइब कर लिजे क्योंकि अभी जो है मेरा वीडियो में कोशिश करूँगा हफते या फिर दस दिन में एक वीडियो को डालने क तो थोड़ा ज़्यादा होता है, मतलब उसमें time limit बहुत ज़्यादा हो जाता है, लेकिन जैर आगर आगर आप वीडियो को देखते हो आप को जो है इसमेर का पालगे ऐसे में चैनक्यों बात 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 बत फैंक्यू और अपना हैं चैनल को अभी तक सब्सक्राइब राइक क कोशिश करेंगे तो चले वोस्ता मिलते आगले वीडियो में इस वीडियो को देखने लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू